नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। जैसा कि आप सब थंबनेल देखकर के समझ ही गए होंगे, ladli bahna yojana 3.0 आपका जो है स्टार्ट होने वाला है। अब इसका registration की प्रोसेस किस प्रकार से होगी यह भी मैं आपको दिखाने वाला हूं। 21 वर्ष की अविवाहित बहन के लिए आप फॉर्म किस प्रकार से भरेंगे और कहां से भर पाएंगे। पात्र बहना को तीन हज़ार रुपये तक का पैसा मिलेगा। आवेदन क्या कहाँ से भर पाएंगे, कैसे भरेंगे, शादीशुदा होना या नहीं, आवेदन कब से कब तक भरे जाएंगे, ये पूरी प्रोसेस भी मैं इसी वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले। धन्यवाद आप सभी का। अब यहाँ पर देखते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं एक सर्वे के अनुसार आपको पूरी जानकारी निकल कर आ रही है। उस सर्वे में क्या लिखा हुआ है पूरी जानकारी रहेगी। योजना का क्रियान्वयन के समय सीमा निम्नानुसार प्रस्तावित रहेगा। योजना का पुनः शुभारंभ किस प्रकार से रहेगा, 3 मार्च 2024 से आपका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। आवेदन प्राप्त करने का प्रारंभ जो है 16 मार्च 2024 से होने वाला है। आवेदन प्राप्त की अंतिम तारीख जो रहेगी 28 अप्रैल 2024 रहने वाली है। अंतरिम सूची जो आपकी जारी होने की रहेगी वो 2 मई 2024 को आपकी अंतरिम सूची जारी हो जाएगी। अंतरिम सूची में किसी प्रकार की कोई आपत्ति अगर ली गई है तो 2 मई से लेकर 28 मई 2024 तक आपकी जो आपत्ति है वो आप ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो को कहीं से स्किप ना करें, पूरा वीडियो जरूर देखें। आपत्ति निराकरण हेतु अवधि भी उसमें दी गई है, 16 मई से लेकर के 28 मई 2024 तक आपकी जो है आपत्ति का भी समय दिया गया है। अंतिम अंतरिम जो सूची है वो 28 मई को ही जारी कर दी जाएगी। इसके बाद में राशि का अंतरण जो दिनांक है 10 जून 2024 से स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद में आगामी जो महीने की आपकी जो नियमित किस्त आने की रहेगी, आपका जो पेमेंट आता है वो किस प्रकार से आएगा, प्रत्येक माह की 10 तारीख को आपका पेमेंट आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। जिस प्रकार से अभी आपको जैसा कि हर महीने की 10 तारीख को आपका पैसा आ जाता है, उसी प्रकार से पैसा आ जाएगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि आवेदन कौन-कौन से, जो आवेदन करने में कौन-कौन से दस्तावेज लगने वाले हैं वो जान लेते हैं। आधार कार्ड कंपलसरी रहेगा दोस्तों। इसके बाद में समग्र आईडी आपकी कंपलसरी रहेगी। समग्र आईडी में केवाईसी अनिवार्य रहेगा। बैंक खाता आपका डीबीटी से इनेबल होना चाहिए, डीबीटी होना जरूरी रहेगा। डीबीटी आपका बैंक से ही होगा, वहां से जाकर के आप करवा सकते हैं। बैंक पासबुक आपको लेकर के आना रहेगा और लाइव फोटो, जहां से आपका फोटो यानी कि फॉर्म भराता है वहां पर लाइव फोटो आपका होगा। इसके बाद में मोबाइल नंबर आपका कंपलसरी रहने वाला है, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट आपके ऐसे हैं, इनके बगैर आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। ये पूरी जानकारी एक बार अच्छे से देख लेना। अब यहाँ पर देख लेते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी समझ लेते हैं। रहने वाला है ladli bahna yojana न्यू अपडेट। 21 वर्ष से अधिक उम्र की अविवाहित महिलाओं को, बहनों को ladli yojana योजना में शामिल किया जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद में समझ लेते हैं कि अब 21 वर्ष से अधिक उम्र की अविवाहित बहनें भी ले सकेगी ladli bahna yojana का लाभ। जबलपुर में जन आशीर्वाद यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ऐलान किया था कि अब अविवाहित बहनों को भी मुख्यमंत्री ladli bahna yojana का फायदा दिया जाएगा। सीएम शिवराज ने कहा कि लाडली बहना को जो परिवार है वो एक करोड़ बत्तीस लाख का हो गया है और अब अविवाहित बहनों का नाम भी इस योजना में जोड़ा जाएगा। ठीक है, इसके साथ साथ उन्होंने एक और तोहफा दिया है, रसोई गैस सिलेंडर भी आपको चार सौ पचास रुपये में दिया जाएगा लाडली बहना को। मध्य प्रदेश की बीजेपी फिर से वापस से सत्ता में आई है। भारतीय जनता पार्टी को मिली इस प्रचंड जीत के क्रेडिट सीएम शिवराज सिंह चौहान ने ladli bahna yojana को दिया जा रहा है। योजना, ठीक है, ये योजना जो है गेम चैलेंजर के रूप में साबित हुई है। मध्य प्रदेश की महिलाओं को हर महीने तीन हजार रुपए तक मिलेंगे। क्या सत्ता में वापसी के बाद सीएम शिवराज सिंह चौहान अपना वादा निभाएंगे? मध्य प्रदेश में बीजेपी को मिली शानदार जीत। मध्य प्रदेश में मिली बीजेपी को शानदार जीत के बाद क्या कयास लगाए जाएंगे? विधानसभा चुनाव के नतीजे के बाद हर तरफ लाडली बहना के ही चर्चे हो रहे हैं। अब इसके बाद में एमपी में भारतीय जनता पार्टी में मिली शानदार जीत की क्रेडिट सीएम शिवराज सिंह चौहान द्वारा ladli bahna yojana को दिया जा रहा है। ऐसे में इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि आने वाले महीनों में इस योजना से मिलने वाली राशि रकम धीरे-धीरे बढ़ाया जा सकता है। आइए आपको बताते हैं कि आखिर क्या है एमपी में चल रही ladli behna yojana और इसके बारे में हर महीने पात्र महिलाओं को कितना पैसा मिलता है। क्या है ladli behna yojana? महिलाओं को आर्थिक रूप से निर्भर करने के लिए उद्देश्य से मध्य प्रदेश सरकार ने इस साल मार्च में ladli behna yojana की शुरुआत की थी। इस स्कीम के तहत राज्य के सरकार राज्य सरकार द्वारा मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी महिलाओं को बारह सौ पचास रुपये हर महीने देती है। हालांकि योजना शुरुआत में एक हज़ार रुपये की थी, लेकिन इसे बढ़ा करके बारह सौ पचास रुपये कर दिया गया है। इसी योजना के तहत प्रदेश की महिलाओं को सालाना पंद्रह हज़ार रुपये मिलेगा। कब मिलेगा ये पैसा, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिलती है। अब यहाँ पर देखते हैं नई नियम तालिका के अनुसार पात्रता क्या रहेगी, ये जरूरी रहेगा आपके लिए। इस योजना में एक जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ के बाद एक जनवरी दो हज़ार तक जन्मी मध्य प्रदेश की स्थायी निवासी समस्त विवाह विवाहित महिला, उनमें विधवा, तलाकशुदा या परित्यक्ता, इन सभी को भी शामिल किया गया है। ठीक है, इसके बाद में देखते हैं वर्ष दो हज़ार तीन में आवेदन कर चुकी महिला भी पात्र रहेंगी। स्कूल या कॉलेज में पढ़ाई कर रही सभी लड़कियों के लिए यह योजना काम की नहीं है, आपके ऊपर लागू नहीं होगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं ladli behna yojana के लाभार्थी महिला खुद या उनके परिवार में कोई भी टैक्स पेयर नहीं होना चाहिए, यानी कि आपका घर में कोई टैक्स जमा करने वाला नहीं होना चाहिए। परिवार की सालाना आय ढाई लाख से ऊपर नहीं होना चाहिए, तभी आप पात्र हो पाएंगे। योजना में लाभ पाने के लिए सामान्य, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति सभी महिलाएं इसमें पात्र रहेगी। ठीक है, अब इसके बाद में इस योजना में पहले से उम्र तेईस साल की थी, लेकिन इसमें घटा करके अब इक्कीस साल की कर दी गई है, यानी कि इस इक्कीस साल से ऊपर की महिला अब इसमें फॉर्म भर पाएंगे। इस योजना के आवेदन के लिए महिला को किसी दूसरी योजना के लाभार्थी या योजना से जुड़े हर महीने अगर बारह सौ पचास रुपये से कम मिल रहा है तो ladli behna yojana में बारह सौ पचास रुपये में बाकी रकम का भुगतान आपको किया जाएगा। ladli behna yojana मध्य प्रदेश की काफी दिनों से चल रही इस योजना के अंतर्गत महिलाओं अनेक प्रकार की सुविधाएं मिल रही है। इसमें सादगी इस योजना के दो चरण से पहले एवं चरण में दूसरे चरण में आवेदन सफलतापूर्वक महिलाओं ने कर दिया है। इसी के साथ जो महिलाएं इन दोनों चरण में आवेदन नहीं कर पाई है, उन महिलाओं के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने तीसरे चरण को शुरू करने के लिए सीधे तीसरे चरण में कुछ नियम लागू किए गए हैं। ladli behna yojana के तीसरे चरण में अविवाहित बालिका अब अभी इस योजना का भी आवेदन कर सकती हैं, किसी भी योजना का लाभ ले सकती हैं। अब इसके बाद में जानते हैं इस योजना में तीन हजार रुपये आपको मिलना है तो कैसे मिलेगा। एचटी के एक रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश सरकार ने आधिकारिक तौर पर ladli behna yojana के तहत राज्य के सरकार द्वारा लगभग बारह पॉइंट पाँच मिलियन महिला को लाभार्थी के रूप में आर्थिक लाभ पहुंचाने के लिए प्रति माह 1210 करोड़ रुपए का लगभग लगभग खर्च इसमें कर दिया गया है। इसमें आधिकारिक तौर पर अनुसार कहा जाता है कि राज्य सरकार द्वारा इस बजट में शुरुआत में 8000 करोड़ तक का प्रावधान था, जो कि प्रति माह 1000 रुपए के अनुसार दी जाने वाली रकम को जोड़ा गया था, जो पर्याप्त था। लेकिन ऐसे में अब धीरे धीरे ladli behna yojana में रकम में बारह सौ पचास रुपये बढ़ा करके अब तीन हज़ार रुपये तक का पहुंचना है। तो इस योजना के लिए बजट के लिए भी सरकार के द्वारा प्रावधान रखा जाएगा। अब ये किस प्रकार से संभव होगा ये आगे मुख्यमंत्री ही जानते हैं। हालांकि सीएम शिवराज सिंह चौहान द्वारा चुनाव प्रचार के दौरान कह चुके हैं कि ladli behna yojana में मिलने वाले आर्थिक लाभ को बढ़ा करके तीन हजार रुपये प्रति माह किया जाएगा। ऐसे में उम्मीद है कि सरकार चरणबद्ध तरीके से इसे इस राशि को बढ़ाएगी। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।